दोस्तों UPSC क्रेक होने के बाद दिव्या तवर से जब एक इंटर्व्वू में उनके साधी को लेकर के पूछा गया कि आप इन में से किस टाइप के हस्वेंट से साधी करना पसंद करेंगी और बहतर समझेगी जो आपके अनुसार सही हो और इसके लिए दिव्या के सामने पाच ओप्संस भी रखेंगा है जिसमें पाला था कि वो लड़का विनमर है या नहीं दूसरा वो समझदार है या नहीं तीसरा वह जिन्दगी में सफल है या नहीं चौथा वह हैंसम स्वक्ष और आकरसक दिखता हो या नहीं पाच वा और कि वह कैसा दिखता हो या कितना हैंसम हो जर्री तो यह है कि उसकी सोच और उसके विचार कैसे हो और अगर हमारी सोच आपस में दिलती हो तो बेसक हुआ एक अच्छा जिवन साथी होगा दोस्तों आपको दिव्या तवर की इस जवाब पर और उनकी इस सोच पर क्या कहना ह हमें कमेंट सेक्षन में तो लिखना मत हो दिएगा और सी तरह के मोटिवेस्टन और हेलफफुल वीडियो के लिए हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और सेर तो जरू कर दिएगा दोस्तों मिलता है नेक्स्ट वीडियो में